Look what happened.
पूर्व राष्ट्रपति और रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार Donald Trump के लिए शनिवार का दिन बेहद खौफनाक रहा। उनकी जान एक हादसे में बाल बाल बच गई। दरअसल पेंसिल्वेनिया में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए आए ट्रंप को मंच पर बोलते हुए मात्र 15 मिनट ही हुए थे। खचाखच भरे रैली स्थल से अचानक ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू हो गई। ट्रंप समेत रैली में मौजूद लोग कुछ समझ पाते उससे पहले ही निशाना साधकर दागी गई गोलियों में से एक गोली निशाने से महज 1 इंच चूकती हुई ट्रंप के कान से छूकर गुजरी। अंधाधुंध फायरिंग से चौंके ट्रंप का चेहरा खून से सन गया। वो अपना दाहिना कान पकड़ते हुए जान बचाने के लिए पोडियम के नीचे छिप गए। इस बीच ट्रंप की सुरक्षा में तैनात सीक्रेट सर्विस के जवानों ने मुस्तैदी दिखाते हुए ट्रंप के लिए सुरक्षा घेरा बनाया। इस दौरान ट्रंप भी बहादुरी दिखाते हुए जख्मी होकर भी अपने चिर परिचित अंदाज में अपने समर्थकों की ओर हाथ लहराते दिखे। इसके बाद उन्हें सुरक्षित गाड़ी में बैठाकर नजदीकी अस्पताल ले जाया गया, जहां से ट्रंप ने देशवासियों को बताया कि वो एकदम सेफ हैं। भले ही ट्रंप इस हमले में बाल बाल बच गए हों, लेकिन इस हमले ने अमेरिका के राष्ट्रपति और उम्मीदवारों की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े कर दिए हैं। ये पहली बार नहीं है जब ट्रंप पर हमला हुआ हो। इससे पहले साल 2016 में भी एक अभियान के दौरान ट्रंप को मारने की कोशिश की गई थी। हालिया घटना ने एक बार फिर से अमेरिका में हुई राजनीतिक हत्याओं की पुरानी यादें ताजा कर दी हैं। बताया जाता है ट्रंप अमेरिका के पहले राष्ट्रपति या पूर्व राष्ट्रपति नहीं हैं जिनकी हत्या की कोशिश की गई हो। अमेरिका के राजनीतिक इतिहास में ऐसे कई नाम हैं जिनकी या तो हत्या कर दी गई या फिर मारने की कोशिश की गई। आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपतियों और बतौर राष्ट्रपति उम्मीदवारों के खिलाफ 15 अलग अलग मौकों पर हमले हुए हैं। इनमें से 5 की तो मौत भी हुई है। अमेरिका के अब तक के कुल 45 राष्ट्रपतियों में से 13 राष्ट्रपतियों की हत्या या तो वास्तविक रूप से की गई या फिर उनकी हत्या की कोशिश की गई। वहीं पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा और मौजूदा राष्ट्रपति joe biden पर भी कई दफा हमले के प्रयास हो चुके हैं। आइए जानते हैं किन पूर्व राष्ट्रपतियों या राष्ट्रपति उम्मीदवारों पर हमला हो चुका है। अमेरिका के 7वें राष्ट्रपति एंड्रयू जैक्सन अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे जिन पर जानलेवा हमला हुआ था। हमलावर ने जैक्सन पर पिस्तौल तान दी थी, लेकिन फायर मिस हो गया था। इसके बाद हमलावर ने दूसरी पिस्तौल से भी हमले की कोशिश की, लेकिन वो भी मिस हुई।
अमेरिका के 16वें राष्ट्रपति Abraham Lincoln पर हमला हुआ, जिसमें उनकी जान चली गई थी। लिंकन पर यह हमला तब हुआ जब वो अपने परिवार के साथ एक नाटक देख रहे थे। हमलावर ने उनके सिर में गोली मारी थी। अमेरिका के 20वें राष्ट्रपति James Garfield की भी हत्या कर दी गई थी। गारफील्ड को राष्ट्रपति बने कुछ ही महीने हुए थे तब उन पर गोलीबारी हुई थी। हमले के 4 महीने बाद उनकी मौत हो गई थी। अमेरिका के 25वें राष्ट्रपति William McKinley की भी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। वो भाषण दे रहे थे जब हमलावर ने उन पर फायरिंग की। थियोडोर रूजवेल्ट अपने राष्ट्रपति पद के बाद एक और कार्यालय के लिए प्रचार कर रहे थे। इस दौरान मानसिक रूप से परेशान एक व्यक्ति ने उन्हें गोली मार दी। हालांकि उनकी जान जेब में मुड़े हुए भाषण और चश्मे के केस ने बचाई थी। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को एक बंदूकधारी ने गोली मारने की कोशिश की, लेकिन वो चूक गया और वो बाल बाल बच गए। हैरी एस ट्रूमैन की हत्या की कोशिश में उनके आवास पर हमला किया गया। हालांकि सुरक्षा बलों ने साजिश को नाकाम कर दिया। अमेरिका के 35वें राष्ट्रपति John F. Kennedy की हत्या की गुत्थी अब तक नहीं सुलझी है। भीड़ के बीच से 2 गोलियां चली थी। एक गोली सीधे कैनेडी के सिर में और दूसरी उनकी गर्दन में लगी थी। राष्ट्रपति गेराल्ड फोर्ड की महज 17 दिनों के अंदर ही 2 अलग अलग मौकों पर हत्या की कोशिश नाकाम हुई। ये दोनों ही हत्या की कोशिश महिलाओं की ओर से की गई थी। राष्ट्रपति Ronald Reagan पर एक शख्स ने वॉशिंगटन में 6 गोलियां चलाईं, जिसमें रीगन बुरी तरह जख्मी हो गए थे। हालांकि उनकी जान बाल बाल बच गई थी।
Look what happened.